अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? इंशाअल्लाह सब ठीक होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। तो आज हम आपको मूंगफली और नारियल की चटनी बताने वाले हैं फ्रेंड। इतनी टेस्टी चटनी है ये कि आप एक बार इसको ट्राई करोगे तो हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह आप इसको बार बार ट्राई करना चाहोगे। मेहंदी वड़ा, इडली, डोसा, भजिया किसी के भी साथ में आप इसको सर्व कर सकते हो। बहुत ही मज़ेदार चटनी है। तो चलिए देख लेते हैं मज़ेदार चटनी हम कैसे बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख लीजिए इंग्रेडिएंट यहाँ पर सब हमने रखे हुए हैं। तो देख लीजिए आधा हमने नारियल लिया है, इसको लंबा लंबा स्लाइस में कट किया है। मूंगफली आधी कटोरी और ये भुना हुआ चना होता है इसका छिलका हमने निकाल दिया, ये आधी कटोरी, दोनों आधी आधी कटोरी, आधा नारियल है इसका भी छिलका निकाल दिया हमने मूंगफली का भून कर, और भुने हुए चने होते हैं उसका भी छिलका निकाल दिया। और नारियल देख लीजिए किस तरह से हमने पतला पतला इसको कट किया है। और नमक लिया हमने टेस्ट के हिसाब से, एक छोटी गड्ढी हमने लिया हरा धनिया, हरी मिर्च ली हमने तीन, और लहसुन की कलियाँ ली हमने दस से बारह, और थोड़ा सा लिया हमने पुदीना। चटनी के तड़के के लिए लिया हमने उड़द दाल एक चम्मच, राई एक चम्मच, ज़ीरा एक चम्मच और सूखी हुई तीन लाल मिर्च। तो ये तड़के के लिए चाहिए होगा हमको। और ये हम इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे पानी डालकर थोड़ा सा। लहसुन, हरा धनिया, हरी मिर्च, मूंगफली, नारियल और भुना हुआ चना। तो ये देख लीजिए इस तरह से पानी डालकर हमने इसका फ़ाइन पेस्ट तैयार किया है। ये देख लीजिए कितना अच्छे से ये पेस्ट दिख रहा है ना फ्रेंड्स। चलिए फटाफट इसके ऊपर तड़का लगा देंगे। तो एक चम्मच फुल भर कर डालेंगे ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो फिर हम इसके अंदर डालेंगे दाल, क्योंकि दाल थोड़ी सी टाइम लेती है फ्राई होने के लिए, तो पहले दाल को डालेंगे, राई और ज़ीरा बाद में डालेंगे। तो ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है तो दाल को हमने डाल दिया है, आप देख लीजिए। अभी कुछ ही सेकंड के लिए इसको फ्राई करना है, जलाना नहीं है फ्रेंड्स। ब्राउन दिखने लगेगी तब तक इसको फ्राई करना है। और ऑयल ज़्यादा गर्म है तो इस समय आप गैस को बंद कर दीजिए और फिर राई ज़ीरा ऐड कीजिए, क्योंकि गर्म ऑयल में बहुत अच्छे से ये चटक जाते हैं, हमें जलाना नहीं है तड़के को। तो आप देख लीजिए अभी हमने इसके अंदर राई और ज़ीरा डाल दिया। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और फिर हम इसके अंदर लाल मिर्च डालेंगे। तो इस समय आप गैस को बंद कर दीजिए, हमने भी बंद किया है, आप देख सकते हो, क्योंकि ऑयल गर्म होता है उसमें बहुत अच्छे से फ्राई हो जाता है फ्रेंड्स। तो गैस को आप बंद कर दीजिएगा, इस बात का आप ध्यान रखिए। तो ये तड़का हमारा तैयार हो चुका है फटाफट से। तो चलिए इसको चटनी के ऊपर डाल देते हैं। तो ये देख लीजिए मज़ेदार सी चटनी हमारी कितनी झटपट बनकर तैयार हुई है फ्रेंड्स। देखा ना आपने कितना इजी है इसको बनाना और इतनी मज़ेदार होती है चटनी, आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। और इडली, डोसा, मेहंदी वड़ा, भजिया किसी के भी साथ में आप इसको सर्व कीजिए, बहुत ही मज़ेदार लगती है फ्रेंड्स। एक बार तो ट्राई करके देख लीजिए। जब भी आप इसको ट्राई करोगे हमें कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। तो आज की ये इजी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह की इजी इजी रेसिपी देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। आपका प्यार दीजिए, आपका सपोर्ट दीजिए, तो इंशाल्लाह बहुत अच्छी से अच्छी रेसिपी आप तक पहुंचाने की कोशिश है। तो ज़रूर आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा फ्रेंड्स। हम एक दिन आड़ वीडियो अपलोड करते हैं या डेली वीडियो अपलोड होते रहते हैं तो आप अपना प्यार दीजिए तो इंशाल्लाह बहुत बेहतरीन से बेहतरीन रेसिपी आपके साथ शेयर होती रहेगी। तो चलिए मिलते हैं हम बहुत जल्द इंशाल्लाह। तब तक अपना और अपने फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें अपने दुआओं में याद रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़।